pakistan ने 17 लाख फ़लस्तीनियों को निकाल बाहर किया।
असला तो आपने भी israel को भेजा।
सर हमारी तो हमेशा से डबल पॉलिसी रही है, israel को असला बेच रहे हैं तो
किसने कहा आपको israel को असला बेच रहे हैं? नहीं नहीं, तारड़ साहब ने कहा।
<laughs> जी।
तारड़ साहब ने डील कराई है।
जय हिंद दोस्तों, मेरे चैनल Modi Days में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों, आज pak media बात करें कैसे pakistan ने दो बड़ी हरकतें की है। पहली, pakistan ने जो Palestinian pakistan में थे उन्हें निकाल दिया है, और दूसरी रिपोर्ट के मुताबिक pakistan ने जैसे यूक्रेन को हथियार बेचा था, वैसे ही pakistan ने अब israel को भी दो अमेरिकी कंपनियों के जरिए हथियार बेचना शुरू कर दिया है। तो इससे pak media बहुत ही ज़्यादा गुस्से में है। pakistani media कह रहा है pakistan पहले ही palestine को सपोर्ट नहीं कर रहा, दूसरी तरफ वो palestine को सपोर्ट ना करके israel को हथियार बेच रहा है। तो pakistani media आज इस पे बातचीत कर रहा है। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, तो इसे आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए और इंतज़ार ना करके ये वीडियो देखते हैं।
अमेरिकन मीडिया के ऊपर यह खबर दी जा रही है कि pakistan ने 17 लाख फ़लस्तीनियों को निकाल बाहर किया। कौम में गुस्सा पाया जाता है कि तुम फ़लस्तीनियों के मुकाबले में israel की हिमायत क्यों कर रहे हो।
israel की तो सऊदी अरब का कहना है कि सब कंट्रीज जो है, जो भी कंट्रीज israel को असला दे रही हैं या वेपन्स पहुंचा रही हैं, वो उनको देना बंद कर दें। अमन की बात की जा रही है, कोशिश की जा रही है कि जंग बंदी हो फ़लस्तीन और israel के बीच में। कोई उम्मीद लग रही है आपको कि कुछ बेहतरी आएगी?
उसमें तो फिर आप भी इन्वॉल्व हैं, असला तो आपने भी israel को भेजा।
हम्म।
आपने, मैं अभी आपको बता देता हूँ, एक, एक, एक दो ऑर्गेनाइजेशंस को आपने बेचा है असला। एक का नाम ग्लोबल मिलिट्री है, आपने उसको बेचा है, ग्लोबल मिलिट्री को बेचा है 232 मिलियन डॉलर का, और नॉर्थरप ग्रुमन को बेचा है 131 मिलियन डॉलर का, एक, वन, इकतीस, एक सौ इकतीस मिलियन डॉलर का बेचा है आपने। तो असला तो आप भी दे रहे हैं फिर israel को, फिर इधर आप कहते हो जिहाद भी करना है, उधर से डॉलर भी लेनी है, पता नहीं आपकी खुद की पॉलिसी क्या है।
सर हमारी तो हमेशा से डबल पॉलिसी रही है, पहली बार तो नहीं है।
खाने, खाने के दांत और दिखाने के और।
सर जो बड़ी कंट्रीज हैं, चाहे वो भारत हो, चाइना हो या अमेरिका हो, ये बीच में क्यों नहीं आके इस चीज को रुकवा रहे, इस जंग को रोका क्यों नहीं जा रहा?
नहीं देखें, जब सतावन फिफ्टी सेवन इस्लामिक कंट्री इकट्ठे हुए तो किसी बात पे एग्री नहीं कर पाए, तो दूसरे किसी ने किस तरह, वो किस तरह इंटरवीन कर लेगा, वो सवाल ही नहीं पैदा होता। जब आप खुद एक टेबल पर एक जगह नहीं बैठते और फिर आप, और दूसरा मैं ये पूछूंगा, फलस्तीन में तो आज उन्होंने मारना शुरू किया है, आपका क्या हाल है?
हम्म।
जो रोहिंग्या मुसलमान है बर्मा के, उनके हालात ठीक चल रहे हैं? एक मिलियन रोहिंग्या मुसलमान जो है इस वक्त बांग्लादेश, 9 लाख तो बांग्लादेश में बैठे हैं, और दुनिया के दर बतर हो रहे हैं हर जगह पे। और जो आपकी चाइना के अंदर मुसलमानों की हालत है वो ठीक है, ना वो दाढ़ी रख सकते हैं, ना नमाज पढ़ सकते हैं, मस्जिदें दो हजार उन्होंने शहीद कर दी हैं। और जो अफगानी आप यहाँ से उठा के उनके घरों पे बुलडोजर चला रहे हैं, उनके हालात ठीक है? मैं यही पूछना चाह रहा था। और लीबिया इराक के अंदर मुसलमानों के हालात ठीक है? दुनिया में जहां भी मुसलमान है उसके हालात यही।
जो जो double game pakistan खेलता आया है वो आज भी खेल रहा है। एक तरफ हम जिहाद के लिए जा रहे हैं कि जी हमने ना फ़लस्तीन जाना है, हमने हमास का साथ देना है, और दूसरी तरफ Israel को असला बेच रहे हैं, ये काम भी कर रहे हैं। तो
किसने कहा आपको Israel को असला बेच रहे हैं?
तारड़ साहब ने फोन कर लिएगा शो के बाद।
नहीं नहीं, तारड़ साहब ने कहा।
<laughs> जी मेरे शो में उन्होंने डिटेल से पैसे भी बताए।
तारड़ साहब ने डील कराई है? नहीं नहीं नहीं, उन्होंने ये उन्होंने ये नहीं यूक्रेन का कहा होगा, Israel का तो नहीं
सर Israel का का है सर, मैं कान में तेल डाल के नहीं बैठी थी।
कहा। नहीं नहीं नहीं, Israel के तो कोई खबर नहीं है। और why would Pakistan sell?
और अगर सर उन्होंने Israel का होगा तो आपको मुझे खाना खिलाना पड़ेगा, मैं अभी बता रही हूँ।
मुझे मुझे क्या पता किसी बंदे ने आपसे क्या बात की और मैं बीच में ऐवें ही आपको पच्चीस तीस हजार का खाना खा जाए मेरे से, आपको क्या पता है, आप खाना भी थोड़ा थोड़ा खाती। लेकिन लेकिन मैडम ये तो
सही बात है। नहीं सर, ये खबर है, अगर आपको नहीं पता तो खबर है।
तो वो एवें स्पेकुलेशन है मैडम, वो एक वो
नहीं नहीं, अच्छा वो फिगर भी बता देंगे, कमाल कर रहे हैं आप, मतलब वो पैसे भी बता देंगे ऐसे ही अपनी तरफ से।
मैं देखें तारड़ साहब मेरे लिए बड़े
सर आपने कहा होता तो मैं कह भी सकती थी कि आप फेंक रहे हैं, मैं तारड़ साहब को तो नहीं कह सकती ना कि वो फेंक रहे हैं।
तारड़ साहब आपको पता है मेरे लिए बड़े मोहतरम हैं, मेरे
मेरे लिए भी सर, और मैं उनकी बात पे बिल्कुल आंख बंद के बिलीव करती हूँ, तो मुझे यकीन है कि उन्होंने ठीक बताया है।
मैं, मैं उनकी सारी बातों पे आंख बंद बंद करके बिलीव नहीं करता, आप करती होंगी, मैं नहीं करता। आप बड़ी इस मामले में स्मार्ट है, आपका जिसका दिल करता है मेरी बातों पे बिलीव नहीं करती, तारड़ साहब की बातों पे करती है। ए मैडम ये देखे ना ज्यादती है।
नहीं सर, दो चार इंडियंस भी हैं जिनकी बातों पे मैं बिलीव करती हूँ, आंखें बंद करके।
लेकिन नहीं, बात इंडियन की नहीं होनी चाहिए या पाकिस्तानी या अमेरिकन की नहीं होनी चाहिए, जो इम्पोर्टेंट चीज है वो बात की होनी चाहिए। तो पाक, pakistan तो नहीं, india भेजे तो पता चलता है, चलो वो तो पार्टनर हैं, दोस्त हैं और भी वेपन्स लेते रहते हैं।
तो सर हम तो सर double game खेलते हैं, अफगानिस्तान के साथ नहीं किया सर। एक तरफ हम कहते थे कि जी हम तो अफगानिस्तान की हुकूमत के साथ हैं, दूसरी तरफ हम डॉलर पकड़ के और यहाँ से रॉकेट और जो मिसाइल्स जा रहे थे उनके सर के ऊपर जो गिरा रहा था, ड्रोन अटैक्स जो हो रहे थे वो हमारे यहाँ से ही तो हो रहे थे। तो हमने क्या किया था, double game ही तो खेली थी।
नहीं, कोई double game नहीं थी। हमारा अमेरिका के साथ मुआहदा था कि अमरीकी जो बहुत सारा जो डिफेंस के रिलेटेड चीजें हैं वो pakistan में हमने खुली खुली बेसें दी हुई थी, इसमें double game कौन सी थी?
तो सर हम फिर उनका साथ भी तो दे रहे थे, हम अब, अब जो अफगानिस्तान के लोग थे वो इसीलिए तो हमसे नाराज हैं।
जब वो खुद नहीं लड़े, तालिबान से भाग गए हैं, पूरा पूरा मुल्क भाग गया, जहाज ले आके नस गए ने। ये भी pakistan का कसूर है मैडम। आप तो
हाँ नहीं सर, अगर मेरा घर हो आपके घर के साथ और मैं किसी को बुला के अपने घर में जगह दूं कि वो आपके घर पे रॉकेट लॉन्चर मार दे, तो सर मेरा मेरी गलती है ना, क्या उसकी गलती है जिसने रॉकेट लॉन्चर मारा? मैंने तो पैसे लेके कहूंगी आज ही चीमा साहब का घर उड़ा दो फिर।
तो आप <laughs>
देखिए, मैं मेरा छोटा सा घर है मैडम, वो तो आपने रॉकेट लॉन्चर से क्या गिराना है।
चलिए दोस्तों, इस वीडियो पे बात करते हैं। तो pakistan एक दोगला देश है, तो pakistan ऐसी हरकत नहीं करेगा तो और क्या करेगा। और पहले ही पाकिस्तानी आर्मी अमेरिका की पिट्ठू है, तो अमेरिका के एक कहने पे pakistan कुछ भी कर सकता है। और एक अमेरिकी पॉलिटिशियन ने कहा था कि pakistan ऐसा देश है जो डॉलर के लिए क्या कर सकता है आपको पता ही होगा, तो मैं वो नहीं कहूँगा यहाँ पे। तो pakistan डॉलर के लिए israel को हथियार बेचेगा, इसमें कोई शक नहीं होना चाहिए। और पहले ही पाकिस्तानी आर्मी ने जो palestine के समर्थन में प्रोटेस्ट कर रहे थे उनको पाकिस्तानी आर्मी ने कुछ हफ्ते पहले ही उठा लिया था। और पाकिस्तानी आर्मी ने पहले ही कहा कि हम israel से लड़ने के लिए नहीं जाएंगे। तो पाकिस्तानी आर्मी इसमें साफ है कि वो palestine का नाम लेगी पर palestine के समर्थन में कुछ भी नहीं करेगी। तो अगर उन्होंने israel को हथियार बेच भी दिया हो तो इसमें हैरान होने की कोई चीज़ नहीं है। और आखिर में मैं ये कहूँगा कि pakistan ने तो अमेरिका के कहने पे और आईएमएफ लोन के लिए यूक्रेन को हथियार बेचे थे, तो उन्हीं कंपनियों के जरिए उन्होंने israel को भी बेच दिए होंगे, क्योंकि यूक्रेन को डायरेक्टली तो नहीं भेजे होंगे, उन्होंने किसी अमेरिकी कंपनी के जरिए भेजे होंगे, तो उन्हीं अमेरिकी कंपनी के जरिए उन्होंने israel को भी बेच दिए। तो मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई नई चीज़ है। तो चलिए देखते हैं फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों, ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.